बीते दिन मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बड़ा ऐलान किया है कि बिहार वालों को दस लाख नौकरी तो मिलेगी ही, इसके साथ साथ दस लाख रोजगार के लिए तेजी से काम भी शुरू कर दिया गया है। यानी कि आने वाले समय में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार बिहार वालों को बीस लाख नौकरी की सौगात देने वाली है। दस लाख नौकरी के लिए सारा काम किया जा चुका है, केवल नए साल में वैकेंसी आना बाकी है। वहीं बाकी के दस लाख रोजगार पर तेजी से काम किया जा रहा है, जिस पर नए साल के अंत तक वैकेंसी लाई जाएगी। यह ऐलान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन मंगलवार को ज्ञान भवन में बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा चुने गए नौ विभागों के पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र बांटने के समय किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र बांटने के बाद उन्हें संबोधित कर रहे थे, जिस क्रम में उन्होंने कहा कि हम बिहार वासियों को बीस लाख नौकरी देने की तैयारी कर रहे हैं। दस लाख नौकरी पर पूरी तरीके से काम किया जा चुका है, बस नियुक्ति पत्र की प्रक्रिया बाकी है। इस वीडियो में आपको सब कुछ विस्तार से बताएंगे कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब ज्ञान भवन पहुंचे तो उन्होंने क्या कुछ कहा है। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ज्ञान भवन पहुंचते ही सभी लोक सेवा आयोग के द्वारा चयनित नौ विभागों के पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र देते हैं और उसके बाद संबोधन करने के लिए जब उन्हें बुलाया गया तो उन्होंने इस मौके पर कहा कि मैं बिहार के सभी विभागों में नियुक्तियां लाने के लिए बहुत कोशिशें कर रहा हूं। दस लाख लोगों को नौकरी और दस लाख लोगों को रोजगार देने के काम में पूरा विभाग लगा हुआ है। इसके साथ साथ उन्होंने वहां पर मौजूद मुख्य सचिव को कहा कि आप जल्द से जल्द नियुक्ति की प्रक्रिया को पूरी करवाइए, आप लोग बहुत देर कर रहे हैं। इसके साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी नाराजगी भी जाहिर करते हैं और वो कहते हैं कि हम जितना जल्दी नौकरी देना चाहते हैं उस हिसाब से पदाधिकारी लोग काम ही नहीं कर रहे हैं। सभी पदाधिकारियों को अपने काम में तेजी लानी होगी, तभी जल्दी से आम लोगों को नौकरी का अवसर मिल पाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब ज्ञान भवन पहुंचते हैं तो उन्होंने चार सौ चौवन पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र दिया और आने वाले समय में और भी नौकरी बिहार वालों को मिलेगी, इस बात का भी खुलासा कर दिया है। मुख्यमंत्री ये सब कहते हुए ये भी कह देते हैं कि अगर केंद्र सरकार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देती है तो हम लोग और भी नौकरी देने का प्रयास करेंगे और हमारे बिहार में विकास का काम और भी तेजी से होगा। लेकिन अभी भी कोई दिक्कत नहीं है, हम बिहार राज्य में अपने दम पर भी विकास का काम कर सकते हैं और कर ही रहे हैं। मुख्यमंत्री आगे कहते हैं कि बिहार में अब कोई गरीब नहीं रहेगा, सरकार सभी पर ध्यान देगी और सभी के विकास के लिए काम भी करेगी। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री ये भी कहते हैं कि हमें बड़ी खुशी हो रही है कि हम सभी नियुक्ति में महिलाओं को बहुत ज़्यादा आरक्षण देते हैं और महिलाएं हमारे राज्य में पुरुष के बराबरी पर आकर काम करती हैं। हमें ये बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि बिहार पुलिस में उन्नीस हज़ार महिलाएं हैं और इतनी महिलाएं पुलिस विभाग में देश के किसी भी राज्य में नहीं है। बिहार राज्य में महिलाओं को सभी नौकरी में पैंतीस प्रतिशत का आरक्षण दिया जाता है और ये बेहद खुशी की बात है। महिलाएं आगे बढ़कर खूब तरक्की कर रही हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगे कहते हैं कि प्राथमिक विद्यालय में जिन महिलाओं की नियुक्ति होती है उन्हें हम पचास प्रतिशत का आरक्षण देते हैं। सबसे पहले बिहार राज्य में पंचायत और शहरी निकाय में महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया है और हमसे पहले ऐसे किसी ने भी नहीं किया था। महिलाओं के बारे में जितना हमारी सरकार सोचती है उतना किसी भी राज्य की सरकार नहीं सोचती, बल्कि हमने जब महिलाओं को आरक्षण दिया तो उसके बाद कई सारे और राज्यों ने भी अपने यहाँ इसे लागू किया है। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये भी कहते हैं कि हम बिहार वालों के लिए बहुत नौकरी के अवसर लाएंगे और अब तक हमने लाया भी है। आप लोगों से बस इतना ही कहेंगे कि आप लोग मन लगाकर काम कीजिए, हम आप लोगों का वेतन भी बढ़ा देंगे। इसके बाद मुख्यमंत्री ये भी कहते हैं कि कुछ लोग तो बहुत गड़बड़ करने वाले हैं, वो लोग मूर्ख हैं, तो आप लोग उनके जैसा मत बनिए, आप लोग दिल लगाकर काम कीजिए, हम आपका वेतन जरूर बढ़ा देंगे। बाकी ये तमाम बातें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बोली गई जब वो बीते दिन ज्ञान भवन पहुंचे थे। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।